Bharat में कोरोना वायरस के मामलों की संख्या लगातार बढ़ रही है। रविवार रात कोरोना मरीजों की संख्या का आंकड़ा साठ लाख के पार पहुंच चुका है। सरकार के सख्त कदम उठाए जाने के बाद भी कोरोना अपने पैर तेजी से भारत में पसार रहा है। जहां मरीजों का आंकड़ा साठ लाख के पार पहुंच गया, तो वहीं पचास लाख संक्रमित कोरोना को हराकर स्वस्थ भी हो चुके हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी किए गए आंकड़ों के मुताबिक पिछले चौबीस घंटों में संक्रमण के अट्ठासी हजार छह सौ नए मामले पाए गए, जिसके बाद अब ये कुल मामले बढ़कर उनसठ लाख बयानवे हजार पाँच सौ बत्तीस हो गए हैं। वहीं बीते चौबीस घंटों में ग्यारह सौ चौबीस लोगों की मौत हो गई, जिसके बाद देश में अब तक कोरोना से चौरानबे हजार पाँच सौ तीन लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। आपको बता दें कि भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद के अनुसार देश में अब तक सात दशमलव दो शून्य करोड़ नमूनों की जांच हो चुकी है। रविवार को सात दशमलव शून्य नौ लाख नमूनों की जांच हुई। वहीं अगर उत्तराखंड राज्य की बात की जाए तो यहाँ पर भी कोरोना का कहर लोगों पर लगातार टूट रहा है। रविवार को राज्य में कोरोना के सात सौ चौंसठ नए मामले दर्ज किए गए, जिनमें सबसे ज्यादा केस देहरादून से पाए गए। देहरादून में दो सौ इकतालीस, हरिद्वार में एक सौ उनतालीस, पौड़ी में नब्बे, उधमसिंह नगर में उननब्बे केस सामने आए। वहीं बीते चौबीस घंटों में कोरोना के चलते आठ और लोगों की मौत हो गई। इसके साथ ही मरने वालों का आंकड़ा राज्य में पाँच सौ चौहत्तर तक पहुंच गया। राज्य में डबलिंग रेट पैंतीस दशमलव दो प्रतिशत पहुंच गया। रिकवरी रेट पिचहत्तर दशमलव तीन आठ प्रतिशत है। संक्रमण दर सात दशमलव एक छह प्रतिशत है। कोरोना के मामले जैसे जैसे बढ़ रहे हैं, वैसे वैसे आम लोगों के लिए खतरा भी बना हुआ है। ऐसे में सावधान रहने की सख्त जरूरत है। ब्यूरो रिपोर्ट, संवाद तीन सौ पैंसठ।